साम के समय भूल कर भी मत करना ये साथ काम वरना नमबर पहला साम को ज़ाडू नहीं लगाना चाहिए नमबर दूसरा साम के समय दूसरों की बुराई करना या चुगली करना भी पाप ही है इस काम से हमेशा बचना चाहिए नमबर तीसरा, साम को स्वाना स्वास्त के लिए अच्छा नहीं है, जो लोग साम को नियमित रूप से सोते हैं, वे मोटापा का सिकार हो सकते हैं नमबर चौथा, जो लोग बहुत अधिक गुसा करते हैं, वो खुद के स्वास्त को तो नुकसान पहुचाते ही हैं, साथ ही दूसरी को भी दुख देते हैं नमबर पांचवा, साम के वक्त पढ़ाई भी नहीं करनी चाहिए, जबकि सुबा के वक्त पढ़ाई करनी चाहिए, नमबर छाटवा, साम के वक्त खाना नहीं खाना चाहिए, नमबर साथवा, सूरल अस्त होने के बाद दूद दही का दान ना करें, आसा करता हूँ आपको इ इसे ही जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए जैहिन जैवारत बंदे मातरम